हाँ जी, हिम्मत टूट रही है क्या इस समय? लग रहा है कि नहीं हो पाएगा, ये सब चीज़ें फील आ रही है क्या अंदर से? आती है बड़ी, कोई नई बात नहीं है, आती है। मेरे टाइम मुझे भी हर दिन आती थी, आपके टाइम पे आपको भी आ रही होगी, जो अगले साल आएंगे उनको भी आ रही होगी। हर दिन कुछ ना कुछ ऐसा लगता है कि यार पता नहीं हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। पर यही बस मैं एक अपने एक्सपीरियंस से आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि बस इसी टाइम जो लोग लगे रहते हैं, जो जानते हैं आगे रास्ता नहीं है तब भी आगे रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं, वो ही कंपटीशन क्लियर कर पाते हैं। कंपटीशन का नाम केवल क्वेश्चन कर लेना, कंपटीशन का नाम केवल पढ़ लेना नहीं है। अगर ऐसा होता तो ट्वेल्थ का सारे जितने टॉपर्स थे ऑल इंडिया, वो सारे इस समय आईआईटी, एनआईटी, सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस, सारे एम्स में नहीं बैठे होते। तो नहीं है ना ऐसा, वो नहीं जाते ना, क्योंकि कंपटीशन आपकी टेम्परामेंट, आपका पेशेंस, आपकी लगन सब टेस्ट करता है। तो इसी बात में मैं आपको एक सिंपल सी बात बोलना चाहूँगा कि अजी बुरे तो हम, अजी बुरे थे हम, माना ये हमने, आप तो अच्छे थे तो आप क्यों दुखी रहते थे। कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि माना हमने सारी बुराइयां हम पे थी, तो आप तो अच्छे थे, आप तो अच्छे थे, तो आपने कंपटीशन क्यों नहीं निकाला। तो सिंपल सी बात है यहाँ पे कि आप इस समय किसी को हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकते कि आप कंपटीशन निकाल सकते हो, बात समझ रहे हो। पर इस समय कंपटीशन केवल वो निकाल सकता है बड़ी जो लगन से लगा रहेगा। अब जब भी अगर आपको ऐसा फील होना कि यार नहीं मैं डीमोटिवेट हो रहा हूँ, मुझसे नहीं होगा, तो मुझको याद करना। मैं आपको तीन रीजंस बताता हूं कि आपका अगर आप अभी भी लगे रहे तो इस साल का नीट का पेपर निकालना आपके लिए सबसे आसान होगा। मैं लिख के बता रहा हूं कि अगर आप लगे रहे तो आप रिग्रेट नहीं करोगे, आप देख लोगे आपकी रैंक आपने जो सोचा है उससे बहुत अच्छी आने वाली है। तो इसके मैं आपको तीन रीज़न देता हूं, पर उससे पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे देता हूं। वो डिस्क्लेमर है, मैं आपको यहाँ पे ये सब कुछ नहीं बताने वाला कि पेपर टफ आएगा, इजी आएगा, क्वेश्चन यहाँ से आएंगे, क्वेश्चन ये आएंगे, ये सब बातें छोड़ दो, पढ़ाई वाली सारी बातें छोड़ो। हम उन बातों पे बात करते हैं कि अगर आपने पढ़ लिया और इस समय आप लगे रहे तो आपकी रैंक बहुत अच्छी होने वाली है। क्यों? इसका सबसे पहला रीज़न है बड़ी, क्योंकि इस साल गवर्नमेंट, इसी साल से गवर्नमेंट हर गवर्नमेंट कॉलेज में गवर्नमेंट सीट्स बढ़ाने की कोशिश करने वाली है। कोशिश मैंने इसलिए बोला कि वो ऑन प्रोसीजर है और चांसेस हैं कि वो इसी साल हो जाएगा। मतलब जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनमें वो सीट्स इंक्रीज करने की कोशिश कर रही हैं। अब आप सोच रहे होगे सर सीट इंक्रीज करने में क्या है, एक फ़ोन किया और बोल देना सुनो पिछली बार अगर यहाँ पे इस ब्रांच में डेढ़ सौ सीट थी, ढाई सौ कर देना, ऐसा नहीं होता है। एक्चुअली में रिसोर्सेज देखने पड़ते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर देखना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ देखनी पड़ती हैं कि उतने बच्चों के लिए उतने टीचर हैं कि नहीं। तो वो प्रोसेस बहुत स्पीड में चल रहा है। गवर्नमेंट का लक्ष्य है कि इस साल जो एडमिशन हो उनको इसका फ़ायदा मिल सके। तो आप वो लक्की पर्सन्स, या फिर लक्की मैं नहीं बोलूँगा, गलत सवाल, आप वो डिजर्विंग कैंडिडेट्स हो सकते हो या स्टूडेंट्स हो सकते हो जिनको ये बेनिफिट्स मिल सकता है। पर ये आपको अभी तो पता ही लगेगा, आप अभी सोच के बैठ जाओगे तो मिलने वाला है तो फिर कुछ नहीं, पर आपको लगे रहना पड़ेगा। हो सकता है जिस दिन आपका एडमिशन आए और उस टाइम तक सीट्स बढ़ जाएं। तो सोचो जो बच्चे पिछले साल रह जाते थे वो बच्चे इस साल गवर्नमेंट कॉलेज पा सकेंगे, पा सकेंगे ना, सही है। पहला रीजन सबको समझ में आया। दूसरे रीजन पे बात करते हैं कि नए मेडिकल कॉलेजेस खुलने की संभावना है, और संभावना क्या है, खुल ही रहे हैं। जिस तरीके से एकदम से मोदी जी ने लास्ट दो तीन महीने में बूस्ट दिया है मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, मेडिकल कॉन्सेप्ट को, तो एकदम से लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट करना चालू कर दिया है मेडिकल कॉलेज में, ठीक है। तो अगर आपको इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखना है तो बड़ी आप देख लो, जो 2020 की काउंसलिंग हुई थी, मतलब या जो last to last year counselling हुई थी, उसमें फर्स्ट राउंड 12,500 पे क्लोज हो गया था। पर जो लास्ट ईयर काउंसलिंग हो रही है उसमें 14,800 पे क्लोज हुआ है। इसका मतलब अगर आप टेंटेटिवली देखोगे तो 2300 सीटें, 2300 सीटें, सीट्स एकदम से बढ़ गई एक साल में। अब आप अगर सोचो तो क्या इस साल सीट नहीं बढ़ेंगी? बिल्कुल बढ़ेंगी, पर अगर अभी से आप हार के मान के बैठ गए तो वो सीट शायद बढ़े ना मिले, आपको उसका कोई फायदा नहीं होगा। तो फायदा चाहिए तो आपको वहां पे अभी भी बहुत अपनी शिद्दत और बहुत लगन से बड़ी लगे रहना पड़ेगा, ठीक है। आपको क्या मोटिवेशन के लिए मैं वो वीर रस सुनाऊं, तब आपको समझ में आएगा कि आपके लिए लाइफ में कितनी अपॉर्चुनिटीज खुल रही हैं। अगर आप ये सोच के बैठे हो तो वहीं बैठे रहो, युद्ध लड़ने नहीं जा रहे हो। जो मैं आपको वीर रस सुनाऊं, कंपटीशन में अगर सेल्फ मोटिवेशन नहीं आता है और थोड़ा बाहर से हम मोटिवेट कर देते हैं आपको, पर अगर आपका सेल्फ मोटिवेशन बार बार आपको नहीं धक्का देता है तो फिर दिक्कत हो जाती है। हम आपको बहुत थोड़ा पुश कर सकते हैं, मैं आपको हर दिन आके जगा सकता हूं। आप सोचते हो कि सर रोज आ जाते हैं और रोज आके, भाई मुझे पता है ना ये टाइम कितना क्रिटिकल है। हर दिन आप कोई ना कोई बच्चा या आप ही हो सकते हो उस बच्चे में हो जो ये सोचता है कि मुझसे नहीं हो पाएगा, और उसको वो जो पुश मिल जाता है हमसे मिलने से या हम हमें देख के और हमारी बातों से जो पुश मिलता है वो उसको आगे तक खींचता है। ये हमें पता है ना हमारे टाइम पे कितना लैक करता था। हमारे टाइम पे तो यूट्यूब ऐसा था नहीं, सोसाइटी का प्रेशर, घर वालों का प्रेशर, और वो पुश नहीं करता था, वो आपको नीचे खींचता था।
अरे भाई साहब आपका लड़का पढ़ रहा है, कोचिंग कर रहा है, नहीं हुआ तो क्या होगा। तो ये चीज़ आपको डीमोटिवेट करती थी। पर हम लोग हैं ना यार आपको पुश करने, और हमारे टाइम के तो टीचर इतने अड़ियल होते थे, क्यों नहीं पढ़ रहा है, क्यों नहीं पढ़ा तू, पढ़ क्यों नहीं रहा। बंदा खुद डीमोटिवेट है, वो और डीमोटिवेट हो जाए। तो आपके साथ वो चीज़ मैं नहीं होने दूंगा, ये बात याद रखना। अब आते हैं तीसरे सबसे बड़े रीज़न पे, जिससे आपको फील आना चाहिए कि आप इस साल गवर्नमेंट सीट्स ले सकते हैं, या फिर उसी गवर्नमेंट सीट के पैसे पे आप इस साल की भी अपनी मेडिकल एजुकेशन अफोर्ड कर सकते हैं। क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा है कि जो 50% सीट्स हैं, ठीक है, या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की जो फीस है वो, वो रिड्यूस करके उतनी ही ऑलमोस्ट कर दी जाएगी जितनी गवर्नमेंट कॉलेजेस की सीट है। तो इससे होगा क्या, टेक्निकली जो अभी बच्चे, डिजर्विंग बच्चे जो जस्ट मिस कर जाते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस से, या फिर इसलिए मिस कर जाते हैं क्योंकि उनके घर वाले मेडिकल या मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस को या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फ़ीस को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, वो अपना सपना तोड़ देते हैं या छूट जाते हैं। अब वो नहीं होगा, क्योंकि अगर ऐसा हुआ, जिसमें मोदी गवर्नमेंट इस साल बहुत शिद्दत से लगी हुई है कराने के लिए, तो मैं तो चाहता हूं अगर ऐसा हो गया तो मतलब I will be like the like one of the most happiest person कि ऐसा हो जाए तो तेईस हज़ार सीट्स आपकी सीधी बढ़ जाएंगी, तेईस हज़ार के अप्रॉक्स सीट्स आपकी सीधी बढ़ जाएंगी। इसका मतलब, इसका मतलब कि वो बच्चे जो पहले मिस कर जाते थे मेडिकल एजुकेशन से या डॉक्टर बनने से अपना छोड़ देते, अब वो जाके क्या कर सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हैं। तो बड़ी मैंने आपको तीन रीजंस दे दिए, और अगर आप अभी भी सोच रहे हो कि नहीं मैं नहीं कर सकता, तो एक बार इन तीन रीजंस को अच्छे से सोच के देखो, आपको पता लगेगा आप कर सकते हो, आप कर सकते हो, ठीक है ना। मैं फिर कह रहा हूं कर सकते हो, क्योंकि यही चीज़ मुझे फील होती थी अपने टाइम पे। मैं हर दिन ऐसे बैठता था कि यार दस क्वेश्चन नहीं हुए, मैं यार मैं पता नहीं सही कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ, मेरा बगल बात देखो लाइन से शीट पे शीट सॉल्व करे डाला है, सारे लेक्चर्स करके आया है आज लड़का, मैंने आज दो लेक्चर भी छोड़ दिए, क्यों, मैं इन क्वेश्चंस को बनाने में लगा था। पर, पर वही लड़का मुझे रोज़ रात रात में समझाता था भाई कि चल अगर मेरी शीट सॉल्व हो रही है, ध्यान रखना उस लड़के का नाम मैं बताऊंगा नहीं, छोड़ो ठीक है, वो वरना बुरा मान जाएगा, ठीक है, कभी और बताऊंगा उसका नाम। उस लड़के ने आके वो रोज शाम को बोलता था मेरा रूम पार्टनर कि भाई चल मेरी सीट सॉल्व हो जाती है, हो जाती है, तेरी नहीं होती है, मान लेते हैं अगर मेरी सीट सॉल्व हो जाती है तो मेरी अंडर थाउजेंड रैंक आ जाएगी, पर इसका मतलब ये थोड़ा ना कि तेरी सीट सॉल्व नहीं होती तो तेरे को कॉलेज ही नहीं मिलेगा। बहुत सोचने वाली बात है। अगर तुम्हारी सीट नहीं सॉल्व हो रही है, दस क्वेश्चन तो नहीं हो रहे हैं, बाकी चालीस क्वेश्चन हो रहे हैं, तो तुम अंडर थाउजेंड नहीं आओगे, पर एटलीस्ट तुम्हें गवर्नमेंट कॉलेज तो मिलेगा। और मैं इस बात को सोचता था बात तो सही बोल रहा है। अगर मैं यहाँ पे केवल निगेटिव चीज़ देखूं कि मैं दस क्वेश्चन नहीं हो तो मैं तो मैं बैठा रह जाऊंगा, मुझे कुछ नहीं मिलेगा। पर मैंने पॉजिटिव चीज़ देखी कि ठीक है यार, वो बंदा ज़्यादा मेहनती है, उसका दिमाग मुझसे ज़्यादा तेज चल रहा है, वो चीज़ों को अच्छा प्रोसेस कर पा रहा है, तो वो अंडर थाउजेंड आएगा। और अंडर थाउजेंड आया वो, ठीक है, ठीक है, मैं अंडर थाउजेंड नहीं आऊँगा तो मैं दो तीन हज़ार रैंक वाले में तो आ ही जाऊँगा ना। ये फैक्टर होता है जो आपका डिफरेंस क्रिएट करता है एक पॉजिटिव बंदे में और एक नेगेटिव बंदे में। नेगेटिव बंदे के साथ रहोगे तो घसीट देगा, अरे यार तुझसे दस क्वेश्चन नहीं हुआ यार, तेरा चैप्टर ही बेकार है, तू क्या करेगा। पॉजिटिव बंदा आपको ऊपर ले जाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर वीडियो देख के आपको पॉजिटिविटी आई है तो उठ के बैठ जाओ, पढ़ना चालू कर दो। दोनों लोग साथ में मेहनत करेंगे। मैं आपके लिए रोज आऊँगा, ठीक है, मैं आपके लिए रोज आऊँगा, चाहे आप मेरा वीडियो देखो मत देखो, चाहे आप मेरे को कुछ भी बोलो, मैं रोज आऊँगा पेपर वाले दिन तक, ठीक है। आपको मोटिवेट करूंगा, अपन बात करेंगे, मिलेंगे, ठीक है, और साथ में पढ़ाई भी करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बड़ी खड़े हो जाओ, जाओ पढ़ो, एक घंटा एक्स्ट्रा आज और पढ़ लो, ठीक है। मिलते हैं अपन कल, तब तक के लिए take care, bye bye and love you all guys.